आईए दोस्तों आज हम रोयल रोयल्स के बारे में बात करते हैं इस नाम के पीछी क्या हिस्ट्री है, ये कंपनी कब बनी वे, कहां बनी, किसने बनाई, इस गाडियों में ऐसा क्या खास है जो इसकी स्वारी को रोयल स्वारी का जाता है, ऐसा क्या खास है जो ओटो मोबल इं गार्डी आवेलेबल है कितने में मिलती है यह सारी इस वीडियो में हम जान करें देने वाले हैं तो अन तक जरूर बने रहे हैं Henry Rolls जो कि एक इंजिनियर थे और Charles Rolls उसे में एक डीलर थे इन दोनों ने 1904 में इस कंपनी को बनाये था जैसा कि आप देख सकते हैं इस कंपनी का नाम इन दोनों के आदार पर रखा गया था Roll Rolls इसके बाद 1903 में बिटिश डिफेंस कंपनी से खरीद लिया और 2003 में BMW के पास Roll Rolls की पूरी ओनर्सी भागई जिसके बाद BMW ने Good Pudding Land ने अपना पहला headquarter खोला और अपने प्रोडेक्ट को 2003 में लौंच किया और दीरे दीरे ये पूरी दुनिया में famous हो गई बड़े बड़े celebrity की पहली पसंद Rolls हो होने लगी Roll Rolls में काफी चीज़े अलग है जो इन्हें बहुत खास बनाती है Roll Rolls की सारी गार्डियां completely head made होती है हातों से बनी होती है आज कल के जमाने में हर कोई car manufacturing अपने plant में robot का यूज करते हैं ताकि कम से कम समय में ज्यादा ज्यादा गार्डियां बनाई जा सके जबकि दूसरी तरफ Roll Rolls के plant में सिरफ चार robot हैं जो कि केवल basic काम करते हैं और सभी काम हातों से किया जाता है पलकि गाड़ी का engine भी हातों से बनाई जाता है वह हर एक काम को perfect तरीके से किया जाता है इस परकार किसी भी गलती का या कमी का कोई गुंजाइस नहीं होती एक Roll Roll Rolls कार को बनाने में कम से कम दो महिने का समय लगता है आपने Roll Rolls के उपर एक लोगो बना हो वा देखाऊगा उसे spirit of extremely कहा जाता है असलम है यह logo symbol है लौका Rolls में GPS की मदद से पता पहले ही पता कर लेती है कहां ट्रन आने वाला है कहां पर declining काहां ट्रेटिक जमा है कहां रोड की लिए रहे है यह पेले ही पता चल जाता है उसकी ग्यानों सार ओटोमेटिक गेर चेंज हो जाता है इस कारन ड्रोल्रों की काड़िया बहुत ज़्यादा पसंद की जाती है इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक वे सेयर करें